चलो आज हम लोग mathematical टूल के numerical करेंगे और यह numerical हम लोग बहुत कोशिश करेंगे जली-जली करेंगे और क्योंकि अलड़ी हम लोगों ने trigmetry के concept समझ लिए हैं तो यह जो question हम लोग करेंगे वो पूरी तरह से based maximum question trigmetry के होंगे और formula based होंगे जो चीज़ हम लोग ने सीखी है पीछे उसी से related यह सारे numerical होंगे तो उससे पहले आपको एक चीज मैं बता देता हूं जैसे rectangle triangle triangle है ठीक है ए बी और सी ठीक है और यह बी एंगल 90 डिग्री का है और यह एंगिल 53 डिग्री है और यह 37 डिग्री है तो साइन 37 की value कितनी होती है यह आपको याद करना है इसका ratio जो होता है ध्यान अफना 37 के सामने की side 3 unit होती है 53 के सामने की side 4 unit होती है और 90 डिग्री के सामने की side 5 unit होती है यानि 3 to 4 to 5 का ratio होता है ठीक है तो अगर 37 की बात करूं तो perpendicular upon happiness तो 37 के सामने की side 3 है वो पॉपर निक्लर होगी 3 हो गया और 90 डिग्री होगी तो यह हो गया upon happiness क्या होना चाहिए 53 डिग्री के सामने की side 4 वो पॉपर निक्लर होगा तो 4 upon happiness कॉस्ट 53 डिग्री की value क्या होगी base upon happiness base हो जाएगा इसमें 3 by 5 और 10 53 की value क्या हो जाएगी पॉपर निक्लर upon यारी 4 by 3 होगी तो आपको यह पॉइंट याद रपना यह formula आपको याद रपना एक याद कर लो यह इस triangle को याद कर लो किसी तरह triangle में 37 डिग्री के सामने की side जो होगी 3 unit होगी 53 के सामने की side 4 unit और 90 डिग्री के सामने की side 5 unit ठीक है तो यह angle का angle के basis पे और निमेरकल कोशिश करेंगे कि थोड़ा ते सॉल्व करें कि और मॉस्ट 25 निमेरकल से हैं तो जले ज़िए हम कोशिश करेंगे सॉल्व करने की जैसे पहला ही कोशन है ठीक है पहले कोशन में क्या है देखो ज़रा sin 37 into cos 53 तो sin 37 into cos 53 अभी हम लोगने क्या किया डिसकस किया था sin 37 की वैलू 3 by 4 3 by 5 होती है और cos 53 की वैलू देखो ज़रा पीछे वाले में cos 53 की वैलू 3 by 5 तो ये भी 3 by 5 होती है वो भी 3 by 5 3 by 5 तो 3 by 5 कितना होगा 9 by 25 तो ये आंसर होगा पहला ही आंसर correct answer है चलो next question करते हैं next question में क्या करा है sin theta की value 1 by 3 और ये plus में है cos theta की value निकालना है तो sin theta की value अगर sin theta की value 1 by 3 है तो cos theta की value क्या होगी sin square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है तो cos square theta is equal to 1 minus sin square theta होगा 1 minus sin theta की value है 1 by 3 1 by 3 का whole square minus में 1 minus 1 by 3 ये कितना हो जागा 1 by 9 होगा यानि 9 minus 1 by 9 is equal to 8 by 9 ये किसकी value है sin square theta की value ये cos square theta की value है तो cos theta की value कितना होगी 2 root 2 by 3 plus minus होगी 2 root 2 by 3 ये वाल option सही है c वाल option जदा appropriate है चलो next question करते हैं sin theta की value 3 by 5 plus में जाम रिखूं sin theta की value plus 3 by 5 cos theta की value less than 0 less than 0 का मतलब है negative cos theta क्या है negative है तो sin positive और cos negative चीक है किसमें होता है बताओ अभी हम लोगों ने जल्दी किया हुआ है quadrant में first quadrant second quadrant और third quadrant ये हुआ 4th quadrant ये हुआ यहां सभी positive होते हैं यहां sign और उसका reciprocal positive होता है यहां 10 और उसका reciprocal यहां cos positive तो sign negative कहां होता है cos यहां negative होता है यहनि second quadrant में और third quadrant में cos negative होता है ज्यान रखो cos negative second और third quadrant में होता है लेकिन sign positive कहां होता है first में होता है और second में होता है तो इसका क्या मतलब हुआ कि यह थीटा किस triangle में होगा में quadrant में होका second quadrant में और second quadrant में 10 की value क्या होती है 10 की value negative होती है ध्यान रखो इस बात को sign positive कहां होता है first or second तो common क्या हुआ second हुआ sign positive second में और cos negative भी second में तो इसका मतलब है यह आपका angle second quadrant में आ रहा है और second quadrant में 10 negative होता है तो अगर sign की value 3 by 5 है ठीक है तो यानि यह जो triangle अम लोग बनाते है यह 3 यह 4 यह 5 तो 3 by 5 मतलब यह angle 37 degree है तभी तो 3 by 5 हुआ sign correct है तो 10 की value क्या होगी 10 की value 3 by 4 होगी लेकिन 10 second quadrant में क्या होता है negative होता है इसलिए minus 3 by 4 होगा answer कौन सा होगा 3 by 4 यह बीवल option ज्यादा appropriate है चलो next question करते है next question है the length of the arc is AB इस आर्क की length है AB उसका value यह radius दिया हुआ r 7 cm theta 90 degree है यह angle 90 degree है और पाई की value 22 by 7 है तो angle is cut to arc upon radius होता है तो arc upon radius तो arc की value पूछ रहा है तो आर्क एबी इस कर्ट क्या होगा आर को cross multiply कर दो तो theta इंटू आर थीटा एडियन में लेते हैं कितना पाई बाई बाई टू इंटू रेडिस कितना है 7 ठीक है 7 cm तो पाई की value क्या रखेंगे 22 by 7 तो पहले से नीच है 7 7 7 7 कर तो 11 तो एबी आर्क एबी की value कितनी है आगी आर्क एबी की value आगी 11 cm को सॉप्शन अप्रोपरियेट है और सी बाला ज़या जादा अप्रोपरियेट आंसर है चलो नेक्स कोशन करते हैं कोशन कहा है τι क्यों होता है तो अगर थी तक फिर्टी तो टो थी अधर क्यों स्वेवस् aja हेगी तो अभी स्वल से वीफटीन इंटू शुब्त इंटू कॉसीन डिगरी अगर मैं बन गया 2 sin theta into cos it as per 2 sin 2 theta this quarter s lesser 2 into sin 2 into 15 degree यह बन गाण आपस 2 into 15 को रहता 30 1 upon 2 into sign 30 sign 30 even kitty وت 1 by 2 1 by 2 into 1 by 2 sign 30 will 1 by 2 1 by 2 1 by 4 ऐगा तो कम सा और प्रोपीटजाद अपर टाड़ अन्पना प्रोपिते चलू नेक्स सब्सक्रेशन करते हैं विच आफ दो फालीं हिस कॉर्ण किन इंटीटी इंटीटीज वन प्लस 10 तो सबस्कुआ थीक पीड़े थें ठीक लिए साइट स्कुर्ट इटा तो यह ऐडेंटिती ठीक है और साइन स्कुर्ट इप्लस कर इटा की वैलू यह भी आपको पाता है वन मैनस कॉस यह हो जाएगा इसको कर लेते हैं हम लोग वन मैनस कॉट इसको आए इसको आएड़े डिटा इस पर होगा मैनस कॉस also square स्क्राइब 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 इसको आप शोड़ सकते हो तो कौन से आरेंटिटी ठीक है दूसरी भी ठीक है और ये वाली साइन थीटा इंटू वन वर को सीटा इसकर टू टैन थीटा हाँ यह वाली ठीक है तो ए बी और टीनो ठीक है सी वाली अडेंटिती ठीक नहीं है चलो नेक्स पॉशिशन करते हैं इसमें विच फॉइस वेलु वन वन टाइन फोर डिवां की वेलुब रहुत यह संय निंट की वी और की नहीं होती है चलो नीक्स पॉशन करते हैं which of the falling has the zero value sin 0 की value 0 होती है 10 0 की value भी 0 होती है cause 0 की value 1 होती है और उसके reciprocal की value भी 1 होगी तो कौन सा सही हुआ A और C जो है उसकी value A और B की value 0 होती है बाकि दोनों की नहीं होती है A और D की नहीं होती है 0 के इकवर चलो next question करते है convert the angle into radial देखो सबसे पहले 1 degree is equal to कितना होता है 5 by 180 radian होता है यह रेडियन की value होती है और 1 radian is equal to क्या होता है यहां हम लोग अलरड़ी डिसकस कर चुके है 180 by 5 degree ठीक है इसको अब आप कैसे solve करोगे सब पहला 30 degrees क्या होगा 30 degrees is equal to 30 into 1 degree तो 1 degree की जगा pi by 180 रखो radian is equal to 004 क्या 36 times जाए का pi by pi by 6 radian हो गया 45 degree की बैलू आप क्या होगी 45 into 1 degree 45 into pi by 180 radian is equal to किता होगा 5 by 4 होगा 60 degree की बैलू क्या होगी 60 into 1 degree is equal to 60 into 1 degree की बैल क्या होगी pi by 180 टीटेंट तरी तरी रीडियन आगया इसी तरह 90 डिगरी 90 डिगरी इसकर तो 90 इंटु वन डिगरी इसकर तो 90 इन्टु पाइब बाइब 180 0-0 गया यह रेडियन में आएगा पाइब 2 आएगा रेडियन इसी तरा आप सब्कार कर सकते हो जैसे मैं को और कर दे रहा हूं 135 टीक है तो 135 इन्टू वन डिग्री इस इकल टू 135 इन्टू पाइब 180 ठीक है तो ठीक है यह 45 टाइम से 45 से कितीन टाइम चाहिए यह जाएगा थ्री टाइम थ्री पाइब भाई फॉर थ्री पाइब फॉर आ गया तरह कोई भी 270 का कर लो इसे 270 का मैं कर दे रहा हूं 270 इन्टू पाइब भाई 180 किती बार जाएगा यह 270 45 डिक्री 676 पाइब फॉर इसको आप और कट कर सकते हो 352 वी कर सकते हो 352 करेक्ट है ठीक है और भी करना चाहो 150 करना चाहो 180 करना चाहो कर सकते हो प्रैक्टिस के लिए ज़रूरी है यह मैंने करवा दिया अब साइन 15 साइन 45-30 डिग्री ऐसे एक सकते हैं साइन ए मैनस बी का फर्मॉला हम लोग अलडी कर चुक है साइन एक और सबी माइनस को से साइन भी यह फर्मुला अप्लाई करें तो साइन 45 और 30 माइनस को सबीवाइव साइन 30 यह कितना हो जाएगा साइन 45 पे लोगन बाई रूट टू इंटू रूट 3 बाई 2 माइनस 1 बाई रूट 2 इंटू 1 बाई 2 कितना जाएगा रूट 3 माईनस 1 बाई 2 रूट 2 यह आगे कौन्स ऑप्शन सही है वी वाप्शन ज़दा अप्रूपेट है चलो नेक्स कोशन करते हैं साइन 45 साइन 45 साइन 75 क्या होगा साइन 45 प्लस 30 फिर से साइन A प्लस ऒी का फॉरम्ला क्या होगा साइन A कॉस aún वी ng फ्लस कॉस ऐ साइन भी अभी फॉर्मॉला अप्लाइच आय तहे हैं साइन 45 कॉस 30 प्लस size 45 टू साइन तर्टी ये कितना होका वाड़ायरू टू एंटू रूट सरी बाइंटू प्लस वंट रूट टू एंट्ट वन पही टू किता हो जाय का रूट ृट्री प्लस वन वाई स्टूरूर्टू यह आपका अंसरों का सॉप्षिन से यह वाला ज्यादा अप्रोप्रियट है चलो नेक्स पॉशन करते हैं साइन स्क्वार थीटा अच्छा साइन स्क्वार थीटा देखो साइन स्क्वार थीटा प्लस कॉस स्क्वार थीटा इस एकल टू बन होता और कॉस्टू थीटा के फॉर्मुले में आता है 1-2 sin2 theta, आताय, मैंने बताया था, याद करो, तो अब यहां से देखा जाया, तो sin2 theta is equal to 1-2 cos2 theta, यह भी होगा, और यहां से अगर निकाले, अगर मैं इसको इधर वेच दो, और इसको इधर वेच दो, तो 2 sin2 theta is equal to 1-2 cos2 theta होगा, तो sin2 theta is equal to 1-2 cos2 theta by 2, तो sin2 theta के दो value हो गए, 1-2 cos2 theta by 2, 1-2 cos2 theta by 2, B वाला, और 1-2 cos2 theta, यानि C वाला, तो यह दो options जादा appropriate हुए इसके लिए, तो B और C दोनों करेक्टर है इसमें, ठीक है, एने कोशन करते हैं, cos2 theta, cos2 theta के तीन फर्मुले होते हैं, बताया होगा, cos2 theta minus sin2 theta, दूसरा cos2 theta, क्या फर्मुला होता है, ठीक है, 2 cos2 theta minus 1, और cos2 theta is equal to 1-2 sin2 theta, sin2 theta, अचा, cos2 theta का एक और फर्मुला होता है, 1-10 square theta upon 1 plus 10 square theta, अब कहोगे यह कैसे, इसको साउब करका देख लो, sin2 theta upon cos2 theta upon 1 plus sin2 theta upon cos2 theta, यहां लेंगे, देखो जरा, cos2 theta, cos2 theta minus 1 square theta upon cos2 theta plus sin2 theta upon cos2 theta, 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 अपों, यह क्याए, cos2 theta, 1 होता है, 1 हो गया, तो cos2 theta minus 1 square theta, कितना होता है, यह देखो पहला है, एंसर, question, cos2 theta, cos2 theta, cos2 theta, यहां, cos2 theta के 4 formula होगा, पहला यह, दूसरा, यह, तीसरा, यह, और यह, चौर्था वाला, ठीक है, तो अब इसमें से कौन सा answer appropriate है, यह वाला है, देखो, तो दूसरा वाला, 2 cos2 theta minus 1, B वाला भी option, 1 minus 2 cos, 2 sin2 theta, यह भी ठीक है, और यह भी ठीक है, लेकिन यह नहीं ठीक है, दी वाला, नहीं ठीक है, तो A, B और C, appropriate answer है, cos2 theta के इन formula में, ठीक है, next question करते है, next question, cos square theta, अब देखो, फिर से, 1, उसको मैं ऐसे लिख गता हूँ, sin2 theta, sin2 theta, sin2 theta plus cos2 theta, इसको मैं होता है, cos2 theta is equal to 1 minus sin2 theta, यह होगा, correct है, यह यह वाला, यह वाला, सी वाला सही हो गया, अब cos2 theta का एक formula होता है, 2 cos2 theta minus 1, अभी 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 लोग ने किया था, तो 2 cos2 theta is equal to 1 plus cos2 theta होगा, तो cos2 theta is equal to 1 plus cos2 theta upon 2 होगा, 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 cos2 theta, 1 plus cos2 theta by 2, एवाला option B, appropriate है, correct option है, तो A और सी दोनों correct हुआ, B नहीं सही हुआ, ठीक है, correct है, चलो next question करते हैं, next question मैं क्या है, sin3, 300 degree के वेलो, 300 को आप कैसे लिख सकते हैं, और मैंने already discuss किया हुआ, 360 को आप 0 degree के equal लिख सकते हो, तो sin 0 degree minus 60 degree, इस अपर टो क्या होगा, sin minus 60, और already हम लोग डिसकस कर चुके हैं, कि sin minus theta is equal to minus sin theta होता है, sin minus theta is equal to minus sin theta, तो यह क्या होगा, minus sin 60 होगा, sin 60 की वेलो कितनी हो, root 3 by 2 होती है, तो minus root 3 by 2 होगा, कॉंस options है, सी वाल options are appropriate है, चलो next question करते है, sin 90 plus theta, sin 90 plus theta किस quadrant में है, यह आपका second quadrant, second में क्या होता है, sin positive होता है, पहली बाद, दूसरा, क्या sin cause में change होगा, answer हाँ, बिल्कुछ change होता है, तो यह answer आपका होगा, appropriate, so cause theta is the appropriate answer, यह B वाल options are appropriate है, ठीक है, next question करते है, sec, sec pi plus theta, pi मतलब 180, 180, तो 180 plus theta मतलब यह किस में आ गया, pi plus theta, third quadrant में आया, third quadrant में 10 और court positive होता है, यह निए, sec negative होता है, sec को negative मैंने कर दिया, अब 9, 180 plus theta में क्या sec को सेक में change होगा, answer है, नई change होता है, sec का सखी रहेगा, तो minus sec theta होगा, तो डीवाल options ज्यादा appropriate है, यह ध्यान लखना, यह already हम लोग कर चुके हैं, इसलिए, यह चीज़ करना बहुत आसान हो गया, यह question को solve करते वर, next question करते है, 7 sign 750, अब इसको कैसे करेंगे, इसको ऐसे लिए दियते हैं, इसको लिख दो, sign 720 plus 30, ऐसे लिख सकते हैं, इस लिख सकते हैं, इस लिख सकते हैं, इस question में क्या है, cos, cos 11 pi by 6, इसको क्या सकते हैं, cos pi minus, क्या लिखते हैं, इसको लिख देते हैं, 6, इसको ऐसे लिख सकते हैं, 6 pi plus 5 pi upon 6, ऐसे लिख सकते हैं, आइना सही, तो cos 6 pi by 6 plus 5 pi by 6, यह हो गया, और यह कितना आएगा, cos pi plus 5 pi by 6, इसको एक और तरीका है, लिखने का वो मैं बता दे रहा हूं, जल्दी से, इसको तोड़ा erase कर देता हूं, एक और तरीका है, छोटा, वो थोड़ा जादा easy लगेगा, इसको बता देता हूं, देखो, cos 11 pi by 6 है, इसको cos 12 pi minus pi by 6, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, इसको लिख सकते हैं, 12 pi by 6 minus pi by 6, ऐसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, cos 2 pi minus pi by 6, और देखो, 2 pi की वेलू, 360 के एक वेल होती है, 360 के बढ़ा होता है, तो यह इसको 0 लिख सकते है, cos 0 minus pi by 6, क्या आएगा, cos, क्यों नहीं चल रहा है, cos minus pi by 6, cos minus pi by 6 का मतलब, cos 5 by 6, cos 5 by 6 के वेल, cos 5 by 6 का मतलब, 5 by 6 का मतलब 30 degree, cos 30 degree degree, क्या होती है, रूट 3 by 2, root 3 by 2, कौन सॉप्षिन ज्यादा प्रॉप्षिन है, डीवाल उप्षिन ज्यादा प्रॉप्षिन है, चलो, next question करते हैं, देखो, 10, 10, 2, 2, 5, इसको क्या लसकते हैं, 10, 180, plus 45, अच्छा, ये किस कौदरेंट में आता है, 180, plus 45, 3rd quadrant में, 3rd में 10 positive होता है, और 180, plus theta, क्या 10, 10 में change होगा, की cot में change होगा, answer 10 में ही रहेगा, ठीक है, तो 10, 45 की value, 1 होती है, तो plus 1, कौन सॉप्षिन ज्यादा प्रॉप्षिन ज्यादा अप्रॉप्षिन है, चलो, next question करते है, है, theta की value, 120 degree है, तो, sine 120 degree की value, क्या होगी, sine 90, plus 30 degree, यानि, sine 90, plus 30, sine 90, plus 30, second quadrant, second quadrant में, क्या sign positive होता है, हाँ, होता है, क्या sign cost में change होगा, हाँ, बिल्कुल होगा, sine 30 की value, root 3 by 2 होती है, plus root 3 by 2, बिल्कुल सही है, ठीक है, अब cost 120 की value, theta की जगह 120 रखके देखते हैं, है, तो, cos 90, plus 30, क्या, इसमें, second quadrant में, possible होता है, negative होता है, तो, negative की value कितनी होगी, क्या cost, sine में change होगा, हाँ, change होगा, sine 30 की value क्या होजागी, minus 1 by 2, या, answer गलत है, चीक है, cot, cot 120 की value, check कर लेते हैं, cot 90, plus 30, second quadrant में है, सेकेंड में, negative होता है, क्या change होगा, 10 में, हाँ, change होगा, 10 30 की value क्या होगी, minus 1 by root 3, ये भी गलत है, ये भी नहीं होगा, 10 theta, यानि 120 की value, 10 90, plus 30, कितना हो जाएगा, second quadrant में negative होगा, चीक है, क्योंकि sine और reciprocal का positive होता है, बाकि सब तो negative होता है, 10 cot में change होगा, 10 30 is equal to minus, कितना हो जाएगा, minus root 3, minus root, ये भी नहीं सही है, तो सही कौन सा है, पहला वाला, ये वाला, ज्यादा appropriate है, next question करते हैं, देखो, इस question में, following angles, line, which quadrant, ये, ठीक है, तो pi by 3, radian है, degree में convert करता, pi by 3 into 180 by pi, ठीक है, degree में convert हो जाएगा, 180 by pi से multiply करेंगे, तो ये degree में convert हो जाएगा, pi से pi करता, 3 से 60, 60 किस quadrant में है, first quadrant में, ठीक है, इसी तरह सब का आप कर सकते हो, 5 pi by 3 है, इसको कैसे करो को, 5 pi by 3 into 180 by, pi से मनी प्लग, pi से pi करता, यहां 60, और ये 300 आएगा, ये 300 किस quadrant में है, ये 4th quadrant में आगया, इस तरह 2 pi by 7 को कर सकते हो, 5 pi by 6 को कर लो, 7 pi by 5 को कर लो, 3 pi by 2 को, ये already conversion है हम लोग कर चुके है, रेडियन टू, रेडियन टू, डिगरी में कनवर्ट करके, आप एंगल की वेलू बता सकते हो, 0 to 90 डिगरी, 1st quadrant में, 92, 180, 2nd quadrant, 182, 270, 3rd quadrant, 272, 360, 4th quadrant, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है, next question करते है हम लो, next question, इसमें match करना है, sign 37 की वेलू, 3 by 4 होती है, कौन सा, 3 by 5 होती है, कौन सा, ये वाल ऑप्शन जाधा अप्रोपेट हैसमें, cos 127, cos 127, cos 90, cos 90 plus 37, second quadrant में, cos negative होता, negative कर दिया, और cos sign में चाहिए होगा, हाँ, बिलकुल होगा, 37, यानि, minus 3 by 5 होगा, तो इसकी वेलू, minus 3 by 5 ये वाला है, पी वाला, ठीक है, उसके बाद से 10, 20, 307, 307 को आप क्याल सकते हो, और 10 आप लिख दो, 360 minus 53, minus 53, ये हो जाएगा, 60 को 0 कर दो, 360 को 0 कर दो, 0 minus 53, और यह जागा, 10 minus 53, 10 minus 53, 10 minus 53, 10 minus 53 की वेलू, minus 4 by 3 होगी, minus 4 by 3, minus 4 by 3 कहीं है, यहाँ है, ये इसके सामने वाला ही हो गया, cos 37, cos 307, cos 307 का क्या होगा, cos 360 minus 53, ये कितना हो जाएगा, कितना है, cos 0, minus 53 हो जाएगा, 360 को 0 लिख सकते है, cos minus 53, is a part 2, cos 53, cos 53 की वेलू कितनी होती है, cos 53 की वेलू, 3 by 5 होती है, 3 by 5 होती है, हाँ, सही होती है, 3 by 5, 3 by 5, ये, ये वाला ओप्शन, टी वेला हो गया, और cos 53 माइनस में, cos 53 माइनस में, तो ये भी, plus cos 53 होगा, इसकी वेलू, जो है, वो कितनी होगी, 3 by 5 भी होगी, तो ये वाला ओप्शन का भी, टी वाला अप्रूपेट अंसर है, 3 by 5, 3 by 5, इसको इधर भी कर सकते हो, इधर भी कर सकते हो, कोई भी कर सकते हो, ठीक है, चलो, next question करते है, next question में क्या है, वैलू, एक, एक किसकी होती है, देख लेते हैं, तीनों, चालों की, 10, 2, 2, 5, is equal to 10, 180, plus 45, ये कितना होगा, 10, 180, किस quadrant में है, ये 3rd quadrant, में 10 positive होता है, 10, 45, 10, 10, 1, 180, plus theta में, तो ये बोगी plus 1, होता है, सही है, ये वाला सही है, cot, cos, minus pi, cos, minus pi की value, minus, minus, minus 1, हाँ, cos, 180 की value, minus 1, minus, minus 1 होती, minus, plus 1 हो जाएगा, ये भी होता है, ये भी सही है, cos, minus 1 होती, ये धियाना होती है, ठीक है, अब ये क्या? Sine 5Pi by 2, अब इसको देख लेते है, Sine 4Pi plus Pi by 2, ऐसे ले सकते है, यानि Sine 2Pi plus Pi by 2, Sine 5 मतलब 360, 360 value 0, 0 plus Pi by 2, यानि Sine 5 by 2, Sine 5 by 2 की value फिर से 1 होती है, 90 डिगरे न, 5 by 2 मतलब 90 डिगरे, इसकी वेलू भी बन होगी ये भी ठीक है और अब 10, 10405 डिगरी की वेलू क्या होगी, 10 को आप ले सकते हो, 360 प्लस 45, 360 को क्या लिट होगी, 0, 0 प्लस 45, कितना हो जाएगा, 1045, 1045 के लिए, फिर से 1, प्लस 1, तो तीनो चारो की वेलू, प्लस 1 के एक्वल होगी, तो यह पूछ अब स्ट्रेच टान, स्लोप निकालना है, 2X प्लस 3Y, इस अपर तू 5 एक्वले टिने में टरिक है नहीं है, यह स्लोप एक्वेशन है, Y is equal to MX प्लस C, इक्वेशन होता है, तो इसको इसको अब कर लो, उस फॉरम में, 3Y is equal to 2X को उधर बेज़ दो, मैनस 2X प्लस 5, या 3 से डिवाइड कर दो, दोनों साइड में, 2 by 3, X plus 5 by 3, तो अगर कम्पेर करो किसके साथ, तो M की वैलू यह हो जाएगी, ठीक है, Y is equal to MX प्लस C के साथ कम्पेर करें, तो M की वैलू कितनी हो जाएगी, मैनस 2 by 3, और C की वैलू 5 by 3, तो स्लोग पूछा है, तो मैनस 2 by 3, मैनस 2 by 3, सीवर आप्शन का अप्रोप्रियेट है, चलो, यह होगी हमारा 25 कोशन से, हमारे, इसमें, जो मैथमेटमेटिकल टूल के टिनमेट पूर्शन हम लोगों ने किया है, उसमें 25 कोशन है, अभी हम लोगों ने, अभी डिफ्रेंशेशन नहीं किया है, इंटिग्रेशन नहीं किया है, जब उसका डिसकेशन हो जाएगा, तो हम डिफ्रेंशेशन और इंटिग्रेशन के कोश्चन भी डिसकस करेंगे, चलो, नेक session आगे बढ़ते हैं